lifecare share जो है एक ऐसा शेयर है जिसने अच्छा रिटर्न निकाल कर देने के बाद लोअर एंड लोअर लगा रहा है, मतलब हर दिन पिछले लोअर से नया लो लगा रहा है, ठीक है। सो इस वीडियो में हम विकास vikas lifecare के बारे में ही बात करने वाले हैं। जिन लोगों के पास ये शेयर है उनके लिए और जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं उनके लिए भी वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। बात करेंगे इस वीडियो में हम, लास्ट में हम बात करेंगे कि क्या इसको अभी बाय करना चाहिए या फिर शेयर कितना नीचे और आएगा, किस जगह पर हम इसको बाय करें, ठीक है। सो, वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। और इसमें हम बात करेंगे कि आ, किस लेवल पर हम बाय, किस लेवल पर हम बाय कर सकते हैं और शेयर कितना नीचे और आएगा। इससे पहले हम थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों। इस कंपनी के जो एमडी हैं वो क्या हैं। दोस्तों किसी भी कंपनी का, अगर आप किसी कंपनी में पैसा लगा रहे हो, ठीक है, तो वो कंपनी का आप बिजनेस में पैसा लगा रहे हो, तो बिजनेस कौन कर रहा है, जो बंदा उसको बिजनेस को कर रहा है, जो चला रहा है, तो उसके बारे में अगर पता रहे तो कैसा रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा ना। तो इसमें हम, मैं सोचता हूँ कि थोड़ा सा हम जान लेते हैं जो इसके एमडी हैं, डॉक्टर एस के धवन, एक्सपीरियंस है थर्टी फाइव प्लस ईयर, मतलब पैंतीस साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। Doctor S K Dhawan M S C chemistry P H D and जू stadium stadium is a renew renowned scientist. Doctor Dhawan has been ex emeritus scientist, ex chief scientist and professor Asia AC sir till recently and continue as chairman solid waste and plastic waste management group. His core activity areas have been conducting polymers, smart coating, waste management, nano composite for EMI shielding and AHDT. Doctor Rakesh Dhawan received Outstanding Scientist Award in 2019 and DST Lockheed Martin Innovation Award in 2014। मतलब इनके पास दो तो अवार्ड हैं और ये एक साइंटिस्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब, और देखो हम इसका केवल, और जो मिस्टर विजय शर्मा हैं वो डायरेक्टर और सीईओ हैं, उनको भी 20 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको मेन चीज़ बताना चाह रहा था कि इसके जो एमडी हैं उनको मतलब क्या नॉलेज है, क्या एक्सपीरियंस है, तो वो अपने क्षेत्र के माहिर तो हैं जिस चीज़ की ये कंपनी है। अब कंपनी किस चीज़ की हम ये जान लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। vikas lifecare कंपनी जो है, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, Vikas Multicorp Limited is an Indian based company that is polymer and polymer related trading company. Polymer क्या होती है दोस्तों? प्लास्टिक को बोलते हैं, ठीक है। प्लास्टिक कई तरीके की होती है। The company is engaged in the business of trading of various chemicals, compounds, polymers, polyvinyl chloride, resin, plastic granules, item related to plastic industry. तो इसी चीज़ के तो वो जो एमडी हैं उनको इसी चीज़ का अवार्ड मिला हुआ है और इसी चीज़ के वो साइंटिस्ट हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि ये, अ, एक मैन, अच्छे मैनेजमेंट के हाथ में है, ठीक है, कंपनी। बाकी मैं आपको बता दूं कंपनी बहुत छोटी है, चार सौ इकहत्तर करोड़ का मार्केट कैप है, आर ओ ई माइनस में है, तो इसका मतलब ये कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट कमा के नहीं दे रही है, कभी प्लस में कभी माइनस में ऐसे चल रहा होगा। ये अच्छी बात है, कंपनी के पास डेट नहीं है। यहाँ पर आप नीचे जाके देखोगे तो आपको देखने को मिला बैलेंस शीट में रिजर्व कितना है कंपनी के पास, तैंतीस करोड़ का है, बोरोइंग है केवल ट्वेंटी नाइन करोड़ की, ठीक है। यहाँ पर हम देखते हैं कि कंपनी के पास शेयर होल्डिंग की बात करते हैं तो अभी इस क्वार्टर में पंद्रह परसेंट की होल्डिंग हो गई है। प्रमोटर्स ने माल उठाया है इस क्वार्टर, मतलब होल्डिंग बढ़ाई है। एफ आई ए वालों ने भी थोड़ी सी होल्डिंग बढ़ाई है। डी वाले इसमें से माल बेच के बहुत पहले निकल चुके हैं। गवर्नमेंट के पास कोई माल नहीं है, पब्लिक के पास बहुत ज़्यादा माल पड़ा हुआ है। अब मैं आपको ले चलता हूँ एक बार चार्ट की तरफ, जहाँ पर हम देखेंगे कि किन लोगों को, मतलब जो लोग बाय करने की सोच रहे हैं उनको कब बाय करना है और ये शेयर क्यों गिर रहा है। मैं आपको बता दूं, जब शेयर मार्केट में एक गिरावट होती है, मतलब ये शेयर गिर क्यों रहा है उस चीज़ को मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। जब शेयर मार्केट में गिरावट होती है, आज, आज के टाइम पर आपने देखा होगा कि बड़ी-बड़ी कंपनियों के शेयर तीस तीस, चालीस चालीस, फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट के नीचे मिल रहे हैं, मतलब इतने नीचे आ गए हैं। डीमार्ट जैसी कंपनी, विप्रो जैसी कंपनी, ठीक है, बड़ी-बड़ी कंपनियों के शेयर बहुत नीचे आ गए हैं। तो जब शेयर मार्केट में जो शेयर मार्केट के लीडर हैं, धुरंधर हैं, उनके शेयरों में गिरावट हो रही है, तो क्या लगता है जो इनके सामने कुछ भी नहीं है, एक हवा से उड़ जाएंगे, उनमें तेजी आएगी? दोस्तों जो पैनी शेयर होते हैं वो मार्केट की हवा के साथ चलते हैं, ज़्यादातर वो मार्केट की हवा के साथ चलते हैं। जब मार्केट में तेजी है तो इनमें तेजी भी आती है, जब गिरावट होती है तो इनमें सबसे ज़्यादा गिरावट देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है कि मार्केट अभी साथ नहीं दे रहा है। आज के दिन भी साढ़े सात परसेंट की इसमें गिरावट देखने को <clears throat> मिली है। मैं अगर मैक्सिमम चार्ट ओपन करके दिखाता हूं आपको तो आपको देखने को मिलेगा सात मई दो हज़ार इक्कीस को ये यहाँ पर देखने को मिलेगी ये कंपनी, ठीक है। आ, मतलब यहाँ पे मैक्सिमम चार्ट दिखा रहा है कि सात मई दो हज़ार इक्कीस को ये आई हुई है, लिस्टेड हुई है। तो इसने रिटर्न करके कितना निकाल के दिया था इसने, आप देखोगे यहाँ पे एक सौ छियानवे परसेंट का, ठीक है, जो रिटर्न है इसने एक सौ छियानवे परसेंट का मतलब डबल परसेंट डबल का उसने कर रखा था, ठीक है। इससे पहले आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर पैसा बासठ परसेंट का रिटर्न करके दिया था, उसके बाद इसमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली थी ये। उसके बाद कंपनी ने बाउंस बैक मारा। तो जो लोग इसमें पैसा लगाने की सोच रहे हैं वो अगर बाय करने की सोचें तो अगर ये शेयर जो है तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास आता है तब आप बाय करना, ठीक है, तब आप इसमें बाय करने की सोच सकते हो, वो भी बड़ी क्वांटिटी में नहीं, क्योंकि कंपनी अभी ज़्यादा पुरानी नहीं है और पेनी शेयर भी है, ठीक है। अगर आप लंबे समय की बोलें कि लंबे समय के लिए होल्ड कर सकते हैं, नहीं, बिल्कुल नहीं। कंपनी को अभी आई हुई ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, कंपनी ने अभी ज़्यादा हवा नहीं खाई है शेयर मार्केट की, तो इसको अभी चलने दो। जो शॉर्ट टर्म के लिए पैसा लगाना चाहते हैं वो लगाएं, वो भी तीन रुपये तीस पैसे या चालीस पैसे के आसपास जब ये शेयर आएगा तब ही बाय करने की सोचना, वरना अभी इसमें लोअर एंड लोअर लग रहा है, गिर लगने दो, अच्छी बात है। जब ये शेयर इस जगह के इस लेवल पर आता है, इस लेवल पर, ठीक है, तो आप इसको बाय करने की सोच सकते हो, ठीक है। बाकी रही बात गिरावट की, गिर क्यों रहा है, तो शेयर में अभी मार्केट में ही गिरावट हो रही है दोस्तों, तो ये तो बहुत छोटे शेयर हैं इसलिए गिरावट हो रही है, ठीक है। तो आपको अभी फंसना नहीं है, यहाँ पर बाय करो तो हो सकता है आप फंस जाओ, बड़ी क्वांटिटी में पैसा लगाना नहीं है, बहुत ही छोटा शेयर है, रिस्की शेयर है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, कमेंट्स करके बताइएगा अगर आपकी कोई क्वेरी है तो ज़रूर बताया करो, चाहे वो आप गलत बत मुझे गलत भी बताओगे, कोई कमी है मेरे वीडियोज़ में, मेरे से बताने में कुछ कमी रहेगी तो भी आप बताया करो, ठीक है, क्योंकि हो सकता है मैं कुछ चीज़ें छोड़ दिया, ठीक है, so I never mind. So ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बिना सब्सक्राइब करें नहीं जाएगा, आपकी एक सब्सक्राइबर का मुझे वेट रहेगा। So thanks for watching and subscribe now.